आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now हमारा question है apogamous cells और के हमारे जो apogamous cells है वो कैसे होते हैं तो इस question में हमें 4 option दी गए हैं जिनके basis पर हमें अपना correct answer select करना है gametophyte है gametophyte है gametophyte हमारे क्या होते है haploid होते है तो यहाँ से हमें clearly बता चल रहा है कि हमारेend appogamous cell कैसे है haploid है और यहीं से हमें ठर्म भी मिलती है क्या है वो epogamy कर देता है जिससे कि क्या होता है, वहावर जो हमारे gametes produce है, इनके fusion के बिना तो उसको हम बोलते हैं, इनके fusion के बिना, तो उसको हम बात करते हैं हमारे राइट और आपशन की, तो और आपशन A, हेपलयड हमारा राइट अंसर अर है का मतलब क्या होता है कि n number of chromosomes के single set of chromosomes जिसमें present होता है उसको हम क्या बोलते हैं है ploid तो B क्या दिया गा हमें diploid मतलब की 2N तो यह क्या है हमारा रोंग है क्योंकि हमारा sporophyte 2N होता है C क्या है polyploid polyploid का मतलब क्या है more than 2 or 3 क्या more than 2 और 3 को हम क्या बोलते हैं polyploid तो option C भी हमारा रोंग है और option D क्या triploid मतलब की 3 set of chromosomes तो option D जो हमारा वो भी रोंग है तो अब हम बात करते हैं right option के तो option A जो है haploid की epogramma cells है haploid हमारा right answer है Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advanced के level तक 10 million से जादा students कभर हो सा आज ही डाउनलोड करें doubtnet आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 उपर